नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सभी लोग? दोस्तों मैं दुआ करती हूं कि आप सभी लोग सही हैं। स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल पर। दोस्तों इस बार फिर मैं आपके लिए एक बार लेकर आई हूं एक ऐसा अचूक उपाय जिसे करने के बाद आप जैसा चाहते हैं सामने वाला उस तरीके से उसी प्रकार से आपके वश में हो जाएगा और आपके कहने में आ जाएगा। दोस्तों जो मैं आज उपाय आपके सामने लेकर आई हूँ वो बिल्कुल ठीक बहुत ही पावरफुल है। यकीन मानिए जो उपाय मैं आज आपके सामने लेकर आई हूँ उसे करने के बाद आप सामने वाले को बिल्कुल उसी तरीके से चला सकते हैं जिस तरीके से आप उसे चलाना चाहते हैं या आप उसके साथ जिस तरीके से रहना चाहते हैं। तो हमारे जीवन में अनेक समस्याएं आ जाती हैं, जैसा कि हमारे जिनको हम चाहते हैं, हमारे चाहने वाले, वो कोई हमारी प्रेमिका हो सकती है या हमारा प्रेमी हो सकता है, पति हो सकता है, पत्नी या फिर दोस्तों, इनमें से परिवार का भी कोई हो सकता है, सगे संबंधी हो सकते हैं, कोई भी हो सकता है जिसके ऊपर हमारा कभी दिल आ जाता है और हम उसको अपना बनाना चाहते हैं, पर कोई समस्या के कारण या कोई दिक्कत के कारण हम उसको अपना नहीं बना सकते। दोस्तों इसे समस्या के समाधान के लिए मैं लेकर आई हूँ आज आपके लिए एक और वशीकरण का अचूक उपाय, जिसे करने के बाद आप किसी को भी सम्मोहित कर सकते हैं। दोस्तों समय बर्बाद न करते हुए हम उस उपाय के बारे में एक बार जान लेते हैं। तो आइए दोस्तों मैं आपको इस अचूक उपाय के बारे में बताती हूँ। जो मैं आपको आज वशीकरण बताने जा रही हूँ दोस्तों वो बहुत ही पुराना और सटीक वशीकरण उपाय है। आप अपने रूठे हुए प्यार को मना सके और अपने रुके हुए कामों को बना सके और आपका कोई रूठा हुआ प्यार मान जाए। तो चलिए दोस्तों मैं आपको बताती हूँ उपाय के बारे में। ये जो उपाय है ये सिर्फ और सिर्फ आप अपने पैर पर नाम लिखकर किसी को भी अपने वश में कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, आप पैर पर नाम लिखकर किसी को भी अपने वश में कर सकते हैं। दोस्तों आज की विधि के लिए आपको चाहिए होगा एक लाल पेन, जैसे मैंने लिया है। दोस्तों आपको एक लाल पेन के अलावा और किसी चीज़ की आवश्यकता नहीं है। तो दोस्तों आपको सबसे पहले अपने पैर को कच्चे दूध से धो लेना है। कच्चे दूध के अंदर दोस्तों अपने शहद मिलाकर अपने पैर को उससे धो लेना है। इसके बाद दोस्तों आपको किसी भी नए तौलिए से या फिर किसी भी साफ कपड़े से अपने पैर को अच्छी तरह से साफ कर लेना है और इसके बाद आपने अपने पैर के निचले हिस्से में गोला बना लेना है।
इसके बाद आपको उस गोले के अंदर अपने प्रेमी प्रेमिका का नाम लिखना है या फिर उस व्यक्ति का नाम लिखना है जिसे आप वश में करना चाहते हैं। इसके बाद आपको एक मंत्र का जाप करना है। आप उसे ले सकते हैं अभी कॉल करके। दोस्तों, आपको अपने नाम के द्वारा, अपनी राशि के द्वारा, गुरु माता जी द्वारा दिए गए मंत्र का ही जाप करना है। तो आपने इस मंत्र का जाप 11 बार करना है। दोस्तों, ऐसा करने के मात्र तीन घंटे के अंदर ही वो इंसान आपके वश में हो जाएगा और आपकी सारी बातें मानने लगेगा। तो दोस्तों, देर ना करें, जल्द से जल्द गुरु माता जी को कॉल करके और उनसे अपने नाम और राशि के अनुसार उनसे मंत्र प्राप्त कर सकते हैं। और दोस्तों, अगर किसी भी कारणवश आप ये कार्य करने में असमर्थ हैं, आप ये कार्य नहीं कर सकते, आप ये कार्य गुरु माता जी से भी करवा सकते हैं। तो दोस्तों, देर ना करें, जल्द से जल्द हमें कॉल करें, गुरु माता जी के साथ संपर्क करें। चलिए, मुझे दीजिए आज्ञा, फिर मिलूंगी एक नए टोटके और नए वशीकरण विधि के साथ। जय माता दी।